धान की बुआई का समय आ गया है। किसान साथियों, धान की रोपाई में खर्च अधिक आता है तथा लेबर का बहुत प्रॉब्लम हो रहा है। नमस्कार किसान साथियों, मेरा नाम पुष्पेंद्र है और आप देख रहे हैं kheti Hamari Dharohar यूट्यूब channal. किसान साथियों, आज के वीडियो में हम सीधी बिजाई के बारे में संपूर्ण बात करेंगे, जहां लोग गांव से शहर की ओर काम करने में ज़्यादा दिलचस्पी ले रहे हैं। इससे धान की रोपाई में सही समय पर लेबर नहीं मिल पा रही तथा पानी की अधिक खपत तथा रोपाई में पैसे की लागत अधिक बढ़ रही है, जिससे रोपाई सही समय पर हो नहीं पाता, जिससे किसानों को अधिक दिक्कत आ रही है। किसान साथियों, इसलिए किसान धान की रोपाई विधि को छोड़कर सीधी बिजाई की ओर आकर्षित हो रहे हैं। किसान साथियों, आज के वीडियो में हम सीधी बुआई के बारे में बात करेंगे, साथ ही उर्वरक प्रबंधक तथा खरपतवार प्रबंधक के बारे में बात करेंगे। किसान साथियों, हमारे छत्तीसगढ़ में सीधी बुआई का चार विधियां प्रचलित है, जो हम उन चार विधियों के बारे में बात करेंगे। सीधी बिजाई में बहुत सारे फायदे भी होते हैं, जो इस प्रकार हैं। पहला, 30 से 40 परसेंट श्रम की बचत होती है, जो आपको श्रमिक लेबर की खर्च करने होते होते थे उसकी बचत होती है। दूसरा, 20 से 30 परसेंट पानी की बचत होती है। तीसरा, उर्वरक के प्रयोग की क्षमता बढ़ जाती है। चौथा, सीधी बिजाई पर फसल समय से पक के तैयार होता है, जिसे हम अगले फसल सही समय पर ले सकते हैं। पांचवा, डीजल की खर्च 50 से 60 परसेंट कम हो जाती है। छठवां, मीथेन गैस का उत्सर्जन कम होता है, जिससे हमारे पर्यावरण सुरक्षित रहता है। सातवां, पर हेक्टेयर चार हज़ार से छः हज़ार रुपये की हमारी जो है बचत होती है। किसान साथियों, ये हो गया सीधी बिजाई के फायदे। अब हम बात करते हैं सीधी बिजाई के चार प्रकार के बारे में। पहला है बिखराव विधि, जो आदिकाल से चलते आ रही है। हमारे दादा जो पूर्वज थे वो लोग आदिकाल से धान की सीधी बिजाई ही करते आ रहे हैं। इसमें सूखे खेत में जोताई कर देते हैं तथा बीज का छिड़काव कर देते हैं, फिर रोटावेटर या पाटा लगा चला देते हैं। उसके बाद मानसून का बारिश आते आती आती है तो ऑटोमेटिक जर्मिनेशन चालू हो जाता है। इस विधि को मानसून के 10 से 15 दिन पहले कार्य को आपको करना होता है। किसान साथियों, जो अन्य तीन विधि है जो सीधी बिजाई के, वो अगली जो तीन विधियां हैं सीधी बिजाई की, वो आपको आने वाले वीडियो के माध्यम से बताएंगे। तो इसके लिए आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तथा वीडियो को लाइक कर दीजिए, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके।
किसान साथियों, अब बात करते हैं सीधी बिजाई में हमारी जो बीज की मात्रा होती है, जो DSR पद्धति होती है, उसमें हमारी जो बीज की मात्रा होती है वो 30 से 35 किलोग्राम बीज की आवश्यकता पड़ती है पर एकड़। वहीं सीधी बिजाई में जो कुछ कमियां हैं इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। जो पहला है अंकुरन की समस्या। किसान साथियों, हमारे खेत के जहाँ पर गहरी जुताई हुई रहती है वहाँ बीज मिट्टी के ज़्यादा अंदर चला जाता है, जिससे बीज जर्मिनेशन की समस्या आती है। और जहाँ पर उथला रहता है वहाँ पर बीज मिट्टी के ऊपर रह जाता है, जिससे अंकुरन कम होता है या फिर चिड़िया या कुछ अन्य जीव के माध्यम से उसको खाने की समस्या आती है। इसमें ध्यान रखना है कि बीज एक निश्चित गहराई पर ही हो, जिससे हमारे बीज अंकुरित हो जाए तथा कोई परेशानी ना हो। किसान साथियों, अब बात करते हैं सीधी बिजाई में उर्वरक प्रबंधक के बारे में। सीधी बुआई में आपको 100 से 150 किलोग्राम नाइट्रोजन की आवश्यकता पड़ेगी, वहीं 50 किलोग्राम फास्फोरस की ज़रूरत पड़ती है, वहीं 20 किलोग्राम पोटास की ज़रूरत पड़ती है तथा 5 से 8 किलोग्राम जिंक आपको डालना होता है। ये सारे डोज पर एकड़ के लिए है। इसकी प्रयोग विधि का एक बेहतरीन वीडियो आपको आगे देखने को मिलेगा। सीधी बिजाई में आपको लोहे तथा आयरन की कमी कहीं-कहीं पर देखने को मिलती है। इसके लिए आप आयरन सल्फेट का 0.5 के घोल बनाकर 15 दिनों में स्प्रे कर सकते हैं। अब बात करते हैं सीधी बिजाई पर खरपतवार प्रबंधक के बारे में। सीधी बिजाई के पहले घास के लिए ग्लाइफोसेट जो फार्मूला का आता है, जो राउंडअप, अग्नि अस्त्र तरह तरह के मार्केट में मिलते हैं, इसे बुआई के एक सप्ताह पहले स्प्रे करें, जिससे घास खत्म हो जाएगी। बुआई के बाद पेंडामेथलिन एक दो दिन बाद, बुआई के जो अंकुरन होने के एक दो दिन बाद, या अंकुरन ना भी हो तो घास के अंकुरन होने से पहले एक दो दिन बाद अंकुरन को तो बुजाई आपको पेंडामेथलिन स्प्रे करना होता है। तथा 20 से 25 दिन की बाद जब जो घास है दो पत्ती से चार पत्ती की हो जाए तो बिस्पायरी बैग डालें, जो ओडिस, नामनी गोल्डा अन्य प्रकार के मार्केट में उपलब्ध हो जाता है। तथा इसके साथ टू फोर डी या फिर रिमिक्स डाल सकते हैं, जिससे चौड़ी पतरी और सक्रिय पत्ती के जो घास है वो जल्द से जल्द ख़त्म हो जाता है। इतना आप कर लेते हैं तो जो सीधी बिजाई मान मतलब DSR पद्धति से एक अच्छी उत्पादन प्राप्त होगी आपको।
एक और बात है जो मैं आपको बता दूं, आपकी बीज की जो मात्रा है वो वैरायटी के हिसाब से डिपेंड करती है। बीज मोटा है तो ज़्यादा बीज की मात्रा पड़ेगी, अगर पतला है तो कम मात्रा पड़ेगी। उर्वरक की बात करूं तो आपकी क्षेत्र की मिट्टी पर डिपेंड करता है, ज़्यादा उर्वरक या फिर कम ज़रूरत पड़ेगा उर्वरक का। किसान।